बिहार सरकार का द्वारा ये अपडेट दिया गया है, जितने भी राशन कार्ड धारी है, जिसके भी राशन कार्ड में जो भी मेंबर है उनके आधार कार्ड लिंक नहीं है तो वो आधार कार्ड लिंक कराना होगा। एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बता दूं, अगर आपके राशन कार्ड में पाँच मेंबर है, जिसमें से दो मेंबर का आधार लिंक है और तीन मेंबर का आधार लिंक नहीं है, तो बिहार सरकार ने यह अपडेट किया है, राशन कार्ड में जितने मेंबर है सभी मेंबर के आधार कार्ड लिंक होना चाहिए उनके राशन कार्ड से। अगर मेंबर में पाँच लोग हैं तो चार का लिंक है, अगर एक का भी लिंक नहीं है तो उसकी वजह से उसके राशन कार्ड को कैंसिल कर दिया जाएगा। एक के वजह से पूरी फैमिली के जो राशन कार्ड होंगे वो सारे रद्द कर दिए जाएंगे। इसलिए राशन कार्ड में जितने भी सदस्य हैं सभी को आधार कार्ड से लिंक कराना अनिवार्य है। अगर एक भी सदस्य का आधार लिंक नहीं होता है तो उसका राशन कार्ड को रद्द कर दिया जाएगा। तो चलिए अब बात करते हैं लिंक कैसे किया जाए और कहाँ से किया जाए। लिंक करने के लिए आपको ऑनलाइन कोई प्रक्रिया नहीं दिया गया है। इसके लिए आपको अपने नज़दीकी पीओएसओ डीलर के पास जाना होगा, जो भी जहाँ से आप अनाज लाते हैं पीओएसओ डीलर, वह उसके पास अपने आधार कार्ड को और राशन कार्ड को लेकर जाना है, तो वो आपका आधार कार्ड आपके राशन कार्ड से लिंक कर देंगे। इसके लिए गवर्नमेंट की ओर से कोई चार्ज नहीं रखा गया है, जो कि बिल्कुल फ्री है। यह आप 28 फरवरी 2021 तक कर सकते हैं। इसकी अंतिम तिथि 28 फरवरी 2021 तक दिया गया है कि जो भी राशन कार्डधारी पूरे बिहार से है वो अपने राशन कार्ड में जितने मेंबर है सभी का आधार कार्ड लिंक कर सके 28 फरवरी 2021 तक। उसके बाद जिसके राशन कार्ड के साथ आधार कार्ड लिंक नहीं होगा, एक के वजह से उनके पूरे राशन कार्ड को रद्द कर दिया जाएगा। अगर राशन कार्ड में नाम जुड़वाना है, अगर न्यू राशन कार्ड बनाना है तो उसके लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, वो वीडियो देख लीजिएगा, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो आज के इस वीडियो में ये छोटा सा अपडेट लेके आए थे कि आपके राशन कार्ड में जो भी सदस्य है उनका राशन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करना अनिवार्य है। अगर आपको आधार कार्ड अगर आप आधार कार्ड से लिंक नहीं करते हैं तो आपका राशन कार्ड रद्द कर दिया जाएगा। तो यही था छोटा सा अपडेट। अपडेट पसंद आया तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस जरूर करें।